हेलो प्रेंड्स मैं बीकेद अत्ता मेरा यूटूब चैनल रेलोय मेकानिकल निल्पो आपके सेवा में प्रेंड्स आज के इस वीडियो से हम लोग जानेंगे इंडियन रेलोय में लॉंच हुआ है फास्ट हाई कापसिटी के लेजबी पार्सल और उसके जो स्पीड है वहां चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस तरह की जो नया नया वीडियो निकलेंगे आप लोग का पास जल्दी से जल्दी इंटिमेशन मिलेंगे आप लोग देख सकते हैं तो चलिए अभी इस एलिजबी पार्सल भैन को क्यों लाया गया के बारे में कुछ बात करते है फ्रेंड्स आप लोग जानते है की जो गूर्ट में समान जाते हैं चेश साथ दिन बाद में पहुंचने से कवे तकलिप नहीं होता है लेकिन दोस्तों आदमी के जो डिधी डिली जो समान होते है कोचीन का साथ में आपको पैर्सल बहन होते थे इस अभी वही चीज जल्द आपडेट लेके आया है जो कि एलेज़ बीका परसल तो अस्तास्ता तो आई से बंद हो जा रहा है तो एलेज़ भी नहीं आपडेट आ रहा है तो उसके परसल बन होना चाहिए नहीं तो उनका लिए इसको लेकर आए गया आप लोगों को जानना जरूरी है कि इंडियन रेलो और इंडियन रेलोए के रोलिंग स्टॉक में इस तरीके के हाइ कापासिटी के परसल बन एड़ हो रहा है रेलोह कोच फेक्टरी का फूर तला में बन रहा है पहला हाई कापासिटी एलेजबी का परसेल भैन देलोए बोट का नुसार 130 केमपेज में इसके और सिरेशन टेस्ट किया गया और आडियो से ने इनके सार्टिपिकेट दिया परसेल भैन एलेजबी ने बना रहा है और पूरा कोच सेल आपके स्टेनले स्टील के होते हैं पूर्ट्स ट्रांसपोर्टेशन को परसारिज करने के लिए बहुत सारे सुवीदा दिया गया जैसी की कोच में फोल्डा सिस्टेम के टू टायर लागेज रेक दिया गया और त् कोटी के एर सस्पेंशन से बनते हैं एक्सेल माउंट डिस ब्रेक हैं एंटी क्लाइविंग सीवीजी कपलर के साथ में ट्रैंजिशन स्क्रू कपलर लगा है जो की गाड़ी के कभी भी कहीं भी लग सकते हैं और कोच के अंदर में आपको बहुत सुन्दर लाइटिंग के भ का वैरिंग करते हैं और सेल के अंदर में आगी से बचाने के लिए फायर बॉल का इंतजाम किया गया है इंतजाम किया गया है हाई कपसिटी के परसल में होजी सिस्टेम से चलते हैं और रेक में कहीं भी इसको लगाए जा सकता है रेल्वे कोश फेक्ट्री ने यी कोमर्स परसल भैन को डेवलप करने के लिए 160 MPH पोटेंशियल के 210 M3 कपसिटी वाले परसल भैन को फिर से लेकर आ रहे हैं उसमें रहेंगे लोड सेल जो की पेलोड को इंडिकेट करेंगे और GPS ट्रैक के साथ में रहेंगे इस हाई कापसिटी के परसल में में पूरा-पुरी हेड जेनरेशन के सिस्टेम रहेंगे इसके दोनों तरफ लोको पावर के केबल सिस्टेम रहेंगे और जिसके लिए री संटिंग के कोई जरूरत नहीं पड़ेंगे पूच में छे इंटरियर संकें LED लाइट के इंतजाम किया गया और इसमें 32 नंबर टू टायर फोल्डा लाग गया है और तीन कोलासिवल पार्टिशन से चार कंपर्मेंट का इंतजाम किया गया के हाई कपासिटी पर्सेल वेन का ट्यार वेट होते हैं 33.5 के और लागेज केरियर के पासिटी होते हैं 24 टॉन्स के जबकि आई सीएव में 23 टॉन्स के होते थे मतलब इस तरीके से दक टांसपोर्टेशन का काम करते हैं 2.48 कैली पार रेशियो के सिस्टेम से एक्सेल माउंटेड डिस ब्रेक का सिस्टेम साथ में है और डबलू एस पी सिस्टेम साथ में इसमें लगा रहते हैं जिसके कारण आपके रैपिट एंड एफेक्टिव ड्रेकिंग पावर होते ह एंटिक क्लाइविंग, CBC कपलर का साथ में टंजिसर कपलर भी रहते हैं और साइड बाफर का भी सिस्टेम इसमें रहते हैं एक्सेल और कवर में आर्थिंग के पुरा-पूरी सिस्टेम दिया जाते हैं कोच के बाहर में फ्लीट ग्राफिक प्लीम रहते हैं रेड और सिल्वर ग्रे में लेजबी के कालर स्कीम के हिसाब से दोस्तों आप लोग इस तरीके से जान फाए इस वीडियो में कि इंडियान रिलो में पहला जो लौंच हो रहा हैं थारी पर्सल बैन और एक थारी परशल बैन वित है س्पीड में चलने वले प्लसल बैन दॉस्तों वीडियो को अच्छा लेके तो Programs दिईए मुझ से कुछ गलती हो तो माप कीजिए चैनल को अभी भी कोई सब्सक्राइब नहीं कियोंगे तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें क्योंकि इस तरीके के नया आपड़ेट वीडियो आप लोग के सामने आएंगे आप लोग देख सकते हैं आने आने वाले वीडियो है कि thank you for watching my video and have a good day